इस वीडियो में मैं आपके साथ शेयर कर रही हूँ बिना बुनाई बिना कोर्शिया के बहुत ही इजी तरीके से woolen स्लीपर बनाना। ऊन से आप ये स्लीपर बना सकते हैं। इनफैक्ट ये डिज़ाइन मैंने बनाई है, आप डिफरेंट तरह की डिज़ाइन क्रिएट कर सकते हैं और इस पैटर्न से मैंने ढेरों चीज़ें बनाई हैं, तो आप वो भी जाकर देख सकते हैं। तो स्टार्ट करते हैं आज का वीडियो।
यहाँ मैंने एक पुरानी स्लीपर ली है, इसमें आपको नाप की ज़रूरत नहीं रहेगी। जिसके लिए आप बना रहे हो उसकी कोई भी पुरानी स्लीपर ले सकते हैं। स्लीपर नहीं है तो आप इस तरह से मोची से आ, ये सरफेस जो है ना नीचे वाला सोल, वो भी आप मांग सकते हैं, दस पंद्रह रुपये के वो दे देंगे, या नई पुरानी चप्पल आप कट करके वहाँ से ले सकते हैं। अब यहाँ दो मेथड बता रही हूँ। पहला तरीका ये है कि मैं ग्लू का यूज़ करूँगी। अगर आपको ग्लू का यूज़ नहीं करना है, आपको लगता है कि इसमें और भी मजबूती चाहिए, तो आप क्या करिए कि पीछे की तरफ सोल में, जैसे कि मैंने अभी अभी लगाया, हाफ हाफ इंच का मार्किंग कर दीजिए इस तरह से। और फिर जब फिनिश हो जाएगी ना मेरी पूरी स्लीपर, तो फिर इसको आप बड़ी सुई की आ, मदद से, मोटे धागे की मदद से आप ऊपर से नीचे तक एक सिलाई लगा लीजिएगा, वो फिक्स हो जाएगा। वैसे मैं ग्लू का यूज़ कर रही हूँ, जो मैं ग्लू का यूज़ कर रही हूँ वो वाटर प्रूफ होगा, तो पानी से नहीं जाएगा, लेकिन आपको मजबूती चाहिए तो साइड में आप सिलाई लगा सकते हैं। ये स्लीपर जो है ना वो नीचे सोल लगी हुई है, तो आप कहीं पे भी इसको पहन के जा सकते हैं। जैसे कि नॉर्मली हम woolen सॉक्स जो है वो पहन के हम कहीं जाते नहीं हैं क्योंकि वो गंदा होने का डर होता है, उसके नीचे हम आ, सैंडल या shoes कुछ पहन लेते हैं। लेकिन इसमें ऐसा है कि आप इसको आ, कहीं भी पहन के जा सकते हैं। इनफैक्ट आप इसको धुल सकते हैं अच्छे से, तो ये सबसे अच्छी बात है कि इसको क्लीन कर सकते हैं। तो यहाँ पे सबसे पहले हम चोटी बनाएंगे। चोटी बनाने का तरीका वही सेम मेथड है। मैंने यहाँ पे पंद्रह लाइनें ली हैं और ये लंबा लेना है ऊन, ये ध्यान रखिएगा। और इसमें ऊन बिल्कुल भी वेस्ट नहीं होगा आपका, जैसे कि लोगों को लगता है कि बहुत ऊन वेस्ट होगा, कुछ नहीं वेस्ट होगा। आप देखिए अभी कि किस तरह से मैं बना रही हूँ उसको। तो सिर्फ लंबा लंबा ऊन लेना है, कट मत कीजिएगा। और फिर पाँच पाँच की तीन ये सेपरेट कर लीजिए, तीन पार्ट्स, और चोटियाँ बना लीजिए, जैसे बालों की चोटियाँ हम बनाते हैं। तो यहाँ जैसे मैं बता रही थी कि ऊन जो है हमारा वेस्ट नहीं होगा, इसीलिए मैंने यहाँ पे रोक दिया है, ये देखिए। और एक हेयर पिन की हेल्प से इसको यहाँ पे रोक दीजिए ताकि ये खुले ना। तो अभी हमें अंदाज़ नहीं है कि कितना हमारा चोटी लगना है, इसीलिए हम इसको कट नहीं करेंगे। तो एकदम हल्के हाथों से चोटियाँ बनाइएगा, ये ध्यान रखिएगा। अब ये वाला फेस जो है ना, इसको यहाँ पे मैंने ऊपर थोड़ा सा छोड़ दिया था बाद में, तो नहीं छोड़ा है आपने तो एक दो राउंड खोल दीजिए चोटी की और एक धागा पकड़ के इसको अच्छे से फिनिश करना है। तो ये फिनिशिंग आनी चाहिए। तो इसको कस के नॉट लगाइएगा तीन चार, ताकि ये सारे पीसेस आपस में बंध जाए।
ये ध्यान रखना है हमें। तो ये देखिए, ये नॉट लगा दी है। अब आगे का यही बस इतना ही आपका वेस्ट जाएगा ऊन, बाकी और कोई ऊन इसमें वेस्ट नहीं जाएगा। बस ये आगे का जो कटता है वही वेस्ट जाएगा। लोगों को गलत फहमी है कि बहुत सारा ऊन वेस्ट होता है इसमें, तो अब देख लीजिए आप कितना वेस्ट होगा इसमें। बस चोटी बन के रेडी हो गई है। अब हम इसको स्टार्ट करेंगे लगाना। यहाँ पे गाइस इसको स्टिक करने के लिए मैं फेवी बॉन्ड का यूज़ कर रही हूँ। आप कपड़े वाले ग्लू का भी यूज़ कर सकते हैं, लेकिन ये काफ़ी स्ट्रॉन्ग होता है और बहुत अच्छे से ये चिपकाता है। छोटी भी ट्यूब इसकी आती है, आपको कोई और लेना है तो आप वो ले सकते हैं। और ये बात का ध्यान रखिएगा कि इसके साइड से, जैसे कि चप्पल की जो किनारी होती है ना, वहाँ से हम स्टार्ट करेंगे लगाना। बीच से हम नहीं लगाएंगे, साइड से हम लगाएंगे। तो थोड़ा सा ग्लू को इस तरह से फैला देंगे। मैं पूरा थोड़ा सा डालने के बाद मैंने उसको फैला दिया है। ये थोड़े में काफ़ी अच्छे से स्टिक करता है। और इस तरह से देखिए चोटी को हमने लेंगे, एक जगह से स्टार्ट करेंगे, कहीं एक जगह से स्टार्ट कीजिए और मेक श्योर कि चोटी एकदम सीधी सीधी लगे, ये ध्यान रखना है आपको। और एकदम किनारा कवर करते हुए इस तरह से हमें लगाना है। जैसे चोटी पूरी है तो इसी तरह से हम स्टिक करेंगे सीधी रखते हुए। ये देखिए ऐसे, तो पूरा नीचे तक मैं इसको कवर करूँगी और इसी तरीके से हम इसकी शेप को देते जाएंगे। तो पहले किनारी को हमें कवर करना है, ये ध्यान रखिएगा। जो साइड वाला पार्ट है चप्पल के, उसको ही कवर करेंगे हम। अब यहाँ पे जो साइज़ आपने लिया है वो सो, जो सोल का साइज़ है उसी सोल के साइज़ की आपकी ये चप्पल बनेगी। तो आप इस ध्यान में रखिएगा कि जिसका भी बना रहे हैं, अपना बना रहे हैं तो अपनी चप्पल लीजिएगा, और छोटे बच्चे की बना रहे हैं तो उनकी ले सकते हैं आप। इस तरीके से देखिए इसको स्टिक करते जाएंगे और पूरे में इसको हम फिनिश करेंगे। तो यहाँ से घुमाने का क्या है, यहाँ से देखिए यहाँ कॉर्नर पे लाएंगे, अच्छे से हाथ से दबा देंगे और फिर वहाँ से ही हम इसको मूव कर देंगे। इसी तरह मूव करते हुए देखिए मैं पूरा बीचों बीच में आ गई हूँ। ये देखिए जब थोड़ा सा रह जाए और आपको अब लास्ट में फिनिश करना है ना, ये देखिए इस तरह से कर लेंगे। अब यहाँ पे हम अलग कर देंगे ऊन को। तो देखिए ऊन मैंने कट नहीं किया था, जैसे मैंने कहा था हेयर पिन अलग की मैंने, ऊन का गोला वैसे ही है, बस मैंने इकट्ठा गोला मैंने लिया था। और इस तरह से करने के बाद जैसे स्टार्टिंग में मैंने बताया कि सिंगल ऊन से हम इसको फिनिश कर देंगे बांध के। तो पहले साइज़ नाप लीजिए और नाप के वहाँ पे बांध लीजिए, बस एकदम नाप लीजिएगा कि ख़त्म कहाँ हो रहा है, इसीलिए ज़्यादा से ज़्यादा पार्ट स्टिक कर लीजिए। उसके बाद से नापिए उसको, नापने के बाद एक्स्ट्रा जो पीस है उसको काट दीजिए।
ये देखिए, और उसके बाद से इसको अच्छे से हम इसमें स्टिक कर देंगे। ये फिनिश किया और इसके ऊपर और अच्छे से स्टिक करके ये सोल का पूरा पार्ट जो है हमारा रेडी हो गया है। तो यहाँ आप देख सकते हैं अच्छे से इसकी फिनिशिंग आ गई है। चार से पाँच मिनट इसको सूखने के लिए रख देंगे, तब तक ऊपर के पार्ट के लिए चोटियाँ बना के रख लीजिए। और एक बॉर्डर भी हम इसमें साइड में लगाएँगे, आप चाहो तो बॉर्डर लगा सकते हो, नहीं तो बॉर्डर मत लगाइए आप। यहाँ पे साइड में मैंने एक बॉर्डर लगाई है, ये मैंने स्लीपर में देखा था, अभी मैं लास्ट में आपको बताऊँगी भी, वो पिक्चर लगा दूँगी। तो यहाँ पे ऊपर की तरफ ही बॉर्डर लगानी है, एक लाइन और। तो एक लाइन मैंने और लगा दी है और वो लगाई है मैंने ग्रीन कलर से, कैमरे में आ, नहीं शो कर रहा है बट ये ग्रीन कलर है। अब जो है ना हम इस पर सिलाइयाँ लगाएंगे, रफ एक सिलाई लगाएंगे क्योंकि ऑलरेडी स्टिक हो चुका है ये, लेकिन फिर भी हम आपस में चोटियों को ना सेम कलर से इस तरह से हल्का हल्का आपस में ज्वाइंट कर देंगे। ज्वाइंट करने से इसमें और भी मजबूती आ जाएगी। अब यहाँ पे जैसे कहा मैंने ग्रीन लगाया है तो वही वाला पीस मैं ले रही हूँ जिसका बॉर्डर मैंने बनाया है, वही कलर ले रही हूँ। और मैंने यहाँ चोटियाँ बना ली थी, तो इसको भी हम ऊपर से पहले सिंगल थ्रेड से फिनिश करेंगे और बाकी जो एक्स्ट्रा हमारा ऊल है उसको कट करेंगे। तो यही छोटा-छोटा पार्ट ही हमारा वेस्टेज होगा, बाकी कोई वेस्टेज नहीं है इसमें। अब यहाँ पे मैंने लिया है सात इंच, ये ऊपर का कवर करेंगे हम, जो पैर का ऊपर का पार्ट होता है। तो आपको ये अपना पैर नाप लेना है ऊपर का डिज़ाइन। अभी मैं बताऊंगी और भी तो आपको समझ में आ जाएगा बिल्कुल भी कि किस तरीके से आपको ऊपर के पार्ट के लिए लेना है। अब यहाँ से घुमा लेंगे इस तरीके से, सात इंच लिया है, सात इंच के बाद वहाँ से मैंने मोड़ लिया है। सेम कलर का धागा लेंगे, मैंने नॉर्मल थ्रेड लिया है सिलाई वाला, और इस तरह से देखिए दोनों चोटियों को पकड़ के हम ऐसे लगाएंगे। देखिए साइड में हमारी बिल्कुल फिनिशिंग आएगी। इस तरह से हम चोटियों को आपस में ज्वाइंट कर लेंगे। तो सात इंच की चोटी लेनी है और फिर उसमें उसको डबल करना है इस तरह से, और इसी तरह से इसको नीचे तक सिल लेना है। अब ये यहाँ तक आएंगे हम, तो ये दो चोटी हो गई। अब यहाँ पे हम थोड़ा सा इसको फिनिश कर लेंगे, जो कॉर्नर वाला पॉइंट है ये देखिए ऐसे फिनिश करेंगे, ये सीधा आएगा हमारा और ये सिलाई वाला आएगा। यहीं से हम इसको फिर घुमा लेंगे, जो हमारा बीच वाला चोटी है ना उसको बीच में कर देंगे और इधर घुमा देंगे, ये देखिए ऐसे। उसके बाद से एक लाइन और हम इसी में ज्वाइंट करेंगे यहाँ पे, तो पूरा कॉर्नर तक मैं ज्वाइंट कर लेती हूँ इसको।
यहाँ देखिए मैंने चार चोटियाँ लगाई हैं, तो सात सात इंच की चार चोटियाँ, बस लंबाई में आप इतना जोड़ लीजिए कि सेवन फोर जा ट्वेंटी एट, ट्वेंटी एट इंच की आपको लंबी चोटी बनानी है। फिर उसको घुमा घुमा के आपको इस तरह से इसको ज्वाइन करना है। अब लास्ट में जो फिनिश कर लिया मैंने, ऊपर से जो थोड़ा पार्ट बचा था उसको काट दिया मैंने, और यहाँ पे हम इसी तरीके से फिनिश करेंगे जैसे कि मैंने बाकियों को फिनिश किया है। ये फिनिश कर लेंगे, ये देखिए ऐसे लगा के, और अच्छे से वहाँ पे कई नॉट दे देंगे ताकि ये खुलने का डर ना रहे चोटी का। तो ये देखिए कई लाइनें लगा दी मैंने इसमें और ये फिनिश हो गया है। तो ऐसे फिनिश कर लेंगे आप। धागा मैंने इसी में छोड़ा है अभी, ये उल्टी साइड है और ये सीधी साइड है। अब हम इसको इस पर सेट करेंगे। सेट करने का आप और चौड़ा बना के इसको ऐसे सेट कर सकते हैं, लेकिन मैं थोड़ा तिरछे में रखूँगी। तो यहाँ से ऐसे रखेंगे और ऐसे इधर से ज्वाइन कीजिए ग्रीन वाले पट्टी के ऊपर ग्रीन धागे से। ये मैं ज्वाइन कर ले रही हूँ यहाँ पे। तो ये देखिए ग्रीन वाला एक साइड में ज्वाइन किया, अभी हम इसको छोड़ देंगे। अब सेम चार लाइनों की सात सात इंच की मैंने ये पट्टी फिर बनाई है और सेम तरीके से हम लगाएंगे। एकदम सीधा रखिएगा, ऐसे रख के देख लीजिए कहाँ लगा है वो। जो पहली पीस लगाई है उसी पर उसी तरह से दूसरी पीस लगानी है वहाँ पे। तो ग्रीन वाली पट्टी पे ये भी जोड़ दी मैंने, ये देखिए ये जुड़ गया और ये जुड़ गया। अब ये जोड़ने के बाद थोड़ा सेट कर लीजिए। नीचे भी सेम जगह पे हमें दोनों पट्टियाँ सेट करनी है, तो सेम जगह को देखते हुए आप दूसरी पट्टी और दोनों पट्टियों को जड़ दीजिए। ये मैं जड़ लेती हूँ। तो ये देखिए यहाँ पे दोनों पट्टियाँ जड़ गई हैं और बीच में अभी ये ओपन है, आपस में मिक्स नहीं है, जॉइंट नहीं है। तो अभी इसको हम ज्वाइंट कर लेंगे, या तो आप सादा ज्वाइंट करना चाहते तो एक सिंपल टाका लगा दीजिए, टैसल बना के लगाना चाहते तो वो लगा दीजिए। यहाँ पे मैंने थोड़ी सी पर्ल लगा दी है और पर्ल के साथ ही इसको ज्वाइन कर दिया है। साइड साइड में सिंगल पर्ल लगा दी है और बीच में मैंने तीन पर्ल लगा दी है और दोनों पट्टियों को ज्वाइन कर दिया है। ये देखिए ये जो बन के स्लीपर हमारी रेडी हो गई है। इजी वॉशेबल है। आप चाहो तो दूसरी डिज़ाइन में आगे पिक्चर लगा रही हूँ, आप वो देख सकते हैं। और बन के ये हमारी रेडी हो गई है। कलर कॉम्बिनेशन आपके हिसाब से है, आप अपने जो, अब ये जो पीछे निशान लगाया है उसके हिसाब से आप इसमें बगल में सिलाइयाँ लगा सकते हैं, नहीं तो ऐसे ही छोड़ सकते हैं। तो आज की वीडियो यहीं ख़त्म करती हूँ। वीडियो थोड़ी भी हेल्पफुल लगती है तो प्लीज़ लाइक कीजिएगा, सब्सक्राइब नहीं किया तो कीजिएगा। मेरे सेकंड चैनल को भी सब्सक्राइब कर लीजिए, वहाँ पे भी इसी तरह की वीडियो आती रहती है, तो वो भी चेकआउट कीजिएगा। Thanks for watching, please subscribe, like, share and comment. Thank you, bye.